नमस्कार किसान साथियों, आप देख रहे हैं FARMING VISION चैनल। और जो ट्रैक्टर अभी आप देख रहे हैं वो है ढुलाई का king haulage special tractor Massey Ferguson का 8055, जो कि बॉस के नाम से काफ़ी प्रचलित ट्रैक्टर है। इन दिनों में काफ़ी एक्साइटेड है लोग इसके लिए। ट्रैक्टर जो भी भाई हॉलेज के काम करते हैं तो इस ट्रैक्टर की वीडियो देखना काफ़ी पसंद करते हैं। और, और भी जो सेगमेंट के ट्रैक्टर हैं 50 एचपी कैटेगरी के, उनसे कम्पीट करने में अब तक जितने भी इसके कंपटीशन हुए हैं तो सभी में काफ़ी बढ़िया बेहतरीन प्रदर्शन किया इस ट्रैक्टर ने ट्रॉली के कामों में। 50 एचपी का ट्रैक्टर है ये। Massey का जो 5245 में इंजन आता था लगभग सेम वो इंजन, और इसमें आपको 200 एनएम का बेहतरीन टॉर्क देखने को मिलता है। काफ़ी बढ़िया इंजन, फ्यूल एफिशिएंट और पावर के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन। आठ प्लस दो का गियर बॉक्स, आठ फॉरवर्ड और टू रिवर्स गियर्स, इस तरह का कुछ इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर और स्टीयरिंग व्हील आपको देखने को मिलता है इसमें। काफ़ी यूनिक डिज़ाइन, प्रोजेक्टर हेडलैम्प के साथ, नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल और सात पचास सोलह के फ्रंट टायर और काफ़ी unique design, suspended type clutch pedal, brake pedal और लगभग फ्लैट प्लेटफॉर्म। और इसमें आपको हीटिंग गार्ड भी देखने को मिल जाते हैं और जो साइलेंसर पे प्रोटेक्शन प्लेट है वो भी आपको देखने को मिल जाता है इसमें। लो हाई गियर और one two four gear forward के लिए और एक रिवर्स गियर, तो आठ फॉरवर्ड और टू रिवर्स गियर इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। एक्सीलरेटर पैडल कुछ इस तरह का। और जो पार्किंग में आपको अगर पोजीशन में रखना है, मतलब ब्रेक पैडल लॉक करने हैं, तो यहाँ पे कारों की तरह आप इसको लॉक कर सकते हैं। और इसमें जो डिस्ट्रीब्यूटर लगा हुआ है वो लिफ्ट के बिल्कुल ऊपर ही लगा हुआ है। लिफ्ट का जो टापा है उसके ऊपर ही डिस्ट्रीब्यूटर इसके लगा हुआ है। जैसे वो अन्य ट्रैक्टरों में पीछे डिस्ट्रीब्यूटर लगा होता है सिंगल या डबल एक्टिंग, तो उस तरह का नहीं है इसमें। लिफ्ट के बिल्कुल जो टापा है उसके बिल्कुल ऊपर है, ये देखें आप। तो इससे आप डायरेक्ट ट्रॉली उठा या गिरा सकते हैं। मेरे हिसाब से इसका जो हाइड्रोलिक प्रेशर रहेगा वो भी कुछ ना कुछ अच्छा रहेगा जो अन्य ट्रैक्टर हैं उसकी बजाय। ट्रॉली को जल्दी झटपट खाली कर देगा। और इसका पीटीओ एचपी की बात करूं तो 46 एचपी का पीटीओ पावर प्रोड्यूस करता है ये ट्रैक्टर। 50 एचपी कैटेगरी का होने के बावजूद काफ़ी बढ़िया पीटीओ एचपी भी निकाल के देता है ये। और फ्यूल एफिशिएंट और पावर दोनों इस ट्रैक्टर में देखने को मिल जाती है आपको। फ्रंट में जो एक्सेल स्पॉट है वो भी बहुत बेहतरीन, सोलह नौ अट्ठाईस का रियर टायर। और इसमें जैसे अन्य ट्रैक्टरों में आपने जो बैक एंड देखा होगा, जैसे पिचानवे सौ वगैरह में आते हैं, उस तरह का एक्सल नहीं है इसमें। और इसमें जो स्ट्रेट एक्सल है काफ़ी अलग है, जैसे स्वराज वगैरह का आता है तो उस तरह का आपको इसमें एक्सल देखने को मिलता है। और हिच और हिच की जो पोजीशनिंग है वो आप चेक करें, क्वालिटी वाइज बहुत बेहतरीन उम्दा काम किया है Massey ने। 1800 किलो के आसपास की इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी और Massey की जो विश्वसनीय लिफ्ट है वो इसमें आपको देखने को मिल जाती है। तो काफ़ी बढ़िया ट्रैक्टर है मेरे हिसाब से हॉलेज के कामों के लिए, पावरफुल और फ्यूल एफिशिएंट। किसान साथियों, आपको ये ट्रैक्टर कैसा लगा आप अपने कमेंट के ज़रिए अपने विचार हमारे साथ ज़रूर साझा करें और जिस भी किसान साथी के पास ये ट्रैक्टर है तो वो भी अपने विचार दूसरे किसान साथियों के साथ साझा कर सकते हैं। और जो किसान साथी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। धन्यवाद।